स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस YouTube channel confusion nine dot two dot eleven में। दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करेंगे सिक्सटी सेवेंथ BPSC और BPSC CDPO PT exam और Bihar दरोगा मेंस एग्जाम के लिए छात्रों के लिए सामान्य रूप से उपयोगी है। तो इस सीरीज़ में आज, इस टेस्ट में आज हम प्रमुख पत्र पत्रिका एवं पुस्तकें का आ, इसमें क्वेश्चन आंसर करेंगे इम्पॉर्टेंट, जो कि प्रीवियस क्वेश्चन एग्जाम में पूछ चुका है और ये संकलन किया गया है विभिन्न एग्जामों में पूछे गए ये प्रश्नों का, और इस टॉपिक से जो जो भी प्रश्न पूछे गए हैं एग्जाम में वो सभी का इसमें कलेक्शन कर दिया गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसी सब पुस्तक से किसी न किसी रूप में हर एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं क्वेश्चन, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग पूरा इसका क्वेश्चन देख लें। चलिए नेक्स्ट आइए, पहला क्वेश्चन तो हर एग्जाम में पूछ चुका है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर इंडियन स्ट्रगल नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये हो जाएगा answer option A, Subhash Chandra Bose के द्वारा लिखी गई थी। और फॉरवर्ड ब्लॉक की भी स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में किए थे। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर टू में, ये भी BPSC का क्वेश्चन है, BPSC में पूछ चुका है, प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ था BPSC में कि मिरातुल अखबार के लेखक संपादक कौन है, ठीक है। तो उसका राजा राम मोहन राय आंसर हो जाता, लेकिन इसमें दोनों दे दिया है और तीसरा क्वेश्चन पूछा हुआ है। देखिए जैसे मिरातुल अखबार का प्रकाशन राजा राम मोहन राय ने किस भाषा में किया था? तो यहाँ पे दो क्वेश्चन बन गया कि मिरातुल अखबार के प्रकाशन किसने किया, तो राजा राम मोहन राय ने। किस भाषा में किया, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, फारसी में। और राजा राम मोहन राय बहुत सारे भाषाओं के ज्ञाता रहे हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा मिरातुल अखबार का प्रकाशन राजा राम मोहन राय ने फारसी भाषा में किया था। नेक्स्ट आइए तीसरे नंबर क्वेश्चन में, भारत का पहला हिंदी समाचार पत्र कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उदंड मार्तंड, कानपुर से इसका प्रकाशन किया जाता था। नेक्स्ट आइए फोर नंबर में, गद्दर का प्रकाशन इनमें से किन भाषा भाषाओं में हुआ है? गद्दर पत्रिका का प्रकाशन किन भाषाओं में हुआ है? तो देखिए अंग्रेजी में, हिंदी में और पंजाबी में इसका प्रकाशन हुआ है, बंगाली में इसका प्रकाशन नहीं हुआ। तो ऑप्शन यहाँ पे ई हो जाएगा, कौन कौन, ए, बी और सी हो जाएगा, ठीक है, एक से अधिक ए, बी और सी। नेक्स्ट आइए फाइव नंबर क्वेश्चन में बोला कि अल हिलाल के संपादक कौन थे, ठीक है। तो इसमें बताइए कौन सा इसका आंसर हो जाएगा, आप लोग सोचिए। तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा मौलाना अबुल कलाम आजाद, अल हिलाल के संपादक। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला निम्न में से कौन भारतीय प्रेस के स्वतंत्रता के समर्थक नहीं थे? तो इनमें से देखिए कैनिंग जो थे, लॉर्ड कैनिंग, ये भारतीय प्रेस के स्वतंत्रता के समर्थक नहीं थे। और मेटकॉफ को आप लोग को पता है कि भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता कहा जाता है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सेवन में, चलिए यहाँ पे सुमिलित करना है, ठीक है। तो सूची वन सूची दो दिया गया है। सूची वन में व्यक्तियों का नाम है, सूची दो में उनके द्वारा लिखे गए पुस्तक का नाम है। तो देखिए सुरेंद्र नाथ बनर्जी, इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी है, तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इसका फोर हो जाएगा। ए नेशन इन मेकिंग के लेखक हैं सुरेंद्र नाथ बनर्जी, याद रखिएगा। और एम के गांधी, तो मोहनदास करमचंद गांधी किसके लेखक हैं, तो ये हो जाएगा हिंद स्वराज के लेखक मोहनदास करमचंद गांधी हैं। अब आइए यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस, अभी कुछ देर पहले बताया तो द इंडियन स्ट्रगल के लेखक हैं सुभाष चंद्र बोस। बच गया लाला लाजपत राय, तो इसका हो जाएगा तीन, ऑटोबायोग्राफिकल राइटिंग्स के लेखक लाला लाजपत राय हो जाएंगे। तो इस तरह से इसका आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर एट में। क्वेश्चन नंबर एट बोल रहा है कि निम्न में कौन महात्मा गांधी की रचना नहीं है, ठीक है। तो नवजीवन जो है ये आपका महात्मा गांधी के द्वारा ही लिखा गया है। न्यू इंडिया जो है एनी बेसेंट के द्वारा लिखा गया है। हिंदुस्तान जो है ये लिखा गया है मदन मोहन मालवीय के द्वारा, और हरिजन जो लिखा गया है महात्मा गांधी के द्वारा। तो इस तरह से नवजीवन और हरिजन जो है वो महात्मा गांधी की रचना है, और न्यू इंडिया और हिंदुस्तान जो है वो महात्मा गांधी की रचना नहीं है। तो इस तरह से ऑप्शन ई हो जाएगा, एक से अधिक जो है वो महात्मा गांधी के द्वारा इसमें नहीं लिखा गया है। कौन कौन, बी और सी। नेक्स्ट आइए नाइन नंबर में, स्प्रिंगिंग टाइगर पुस्तक किसकी जीवनी है? स्प्रिंगिंग टाइगर पुस्तक किसकी जीवनी है? तो ये याद रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, सुभाष चंद्र बोस की ये जीवनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए दस नंबर में, बोला कि हिंद स्वराज की रचना महात्मा गांधी ने किस वर्ष की? तो दसवां का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1909 ईस्वी में। आ, मूल रूप से ये गुजराती भाषा में इन्होंने लिखा था, बाद में इसका अंग्रेजी में ट्रांसलेट कर दिया गया। नेक्स्ट आइए ग्यारह नंबर में, ग्यारह बोला कि इंडियन वार ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 के लेखक कौन है? तो ये हो जाएगा वी डी सावरकर। नेक्स्ट आइए बारह नंबर में, बारह नंबर बोल रहा है कि India from Curzon to Nehru पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दुर्गा दास के द्वारा ये लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए थर्टीन नंबर में। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किसने ऑटोबायोग्राफी ऑफ मैडम क्यूरी का हिंदी में अनुवाद किया? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑटोबायोग्राफी ऑफ मैडम क्यूरी का हिंदी में किसने अनुवाद किया है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी लाल बहादुर शास्त्री ने इसका हिंदी में अनुवाद किया है। नेक्स्ट है ये चौदह नंबर में पॉलिटिक्स इन इंडिया पुस्तक के रचयिता कौन है? पॉलिटिक्स इन इंडिया पुस्तक के रचयिता कौन है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा रजनी कोठारी।
नेक्स्ट आइए पंद्रह नंबर में। पंद्रह में बोल रहा है कि तिलक ने मराठा पत्रिका का संपादन किस भाषा में किया था? तो तिलक ने मराठा पत्रिका का संपादन किस भाषा में किया था? तो ऑप्शन बी हो जाएगा अंग्रेजी में। और मराठी जो किया था तिलक ने, बाल गंगाधर तिलक यहाँ पे बोला जा रहा है, तो बाल गंगाधर तिलक ने दो पत्रिका निकाली थी, एक मराठा और एक केसरी। तो मराठा जो था वो अंग्रेजी भाषा में था और केसरी जो था वो मराठी भाषा में था। नेक्स्ट आइए सोलह नंबर में। यहाँ पे देखिए सूची वन को सूची दो से मिलान करना है। सूची वन में पुस्तक का नाम है और सूची दो में उसके करस्पॉन्डिंग लेखक के नाम है। तो सोम प्रकाश के रचयिता कौन है? सोम प्रकाश पुस्तक के जो रचयिता हैं वो हो जाएगा आपका ऑप्शन दो, ईश्वर चंद विद्यासागर। और यंग इंडिया के लेखक कौन है? तो यंग इंडिया लेखक के लेखक जो है महात्मा गांधी हैं, ठीक है। और कॉमनवेल्थ जो है, कॉमनवेल्थ हो जाएगा वो एनी बेसेंट हो जाएगा। देखिए एनी बेसेंट का कॉमनवेल्थ और न्यू इंडिया हो जाएगा, याद रखिएगा दोनों जो है वो एनी बेसेंट का हो जाएगा, न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ। अगर यंग लगा रहेगा तो ये महात्मा गांधी हो जाएगा। अब बच गया बंगाली, तो बंगाली के जो लेखक हो जाएंगे वो हो जाएंगे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। इस तरह से ये ऑप्शन हमारा इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट आइए सत्रह नंबर में। सत्रह नंबर बोल रहा है कि the argumentative the argumentative Indian पुस्तक किसने लिखी है? तो सत्रह का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी अमर्त्य सेन ने। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट आइए अठारह नंबर में, पूरा भारत में प्रेस का विकास सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? यहाँ पे भारत में पूछ रहा है तो ये हो जाएगा पुर्तगालियों के द्वारा। नेक्स्ट आइए उन्नीस नंबर में। उन्नीस नंबर बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किसने सुबह आज़ादी नामक कविता लिखी है? बहुत ही ये इंपॉर्टेंट है और ये हो जाएगा फैज़ अहमद फैज़ के द्वारा। बहुत ही प्रसिद्ध ये लेखक हैं और कविता भी लिखते हैं, ठीक है। इनका बहुत नाम है फैज़ अहमद फैज़ का। और हाल ही में इनका जो एक कविता था देखेंगे जालिम कुछ करके था, ये भी चर्चा में रहा था, बहुत सारे यूनिवर्सिटी में गाया जा रहा था, तो इसके विरुद्ध एक्शन लिया जा रहा था सरकार के द्वारा, तो इस वजह से ये चर्चा में भी आ गए थे फैज़ अहमद फैज़। बीस नंबर में आइए, बीस नंबर में है पुस्तक the story of the integration of the Indian states किसने लिखी है? तो बीस का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी बीपी मेनन ने। ये भी कहीं कहीं एग्जाम में ये पूछा गया है, the story of the integration of the Indian states बहुत ही अच्छी बुक है और ये बीपी मेनन के द्वारा लिखा गया है। इक्कीस नंबर में आइए, मैं अनिश्वरवादी क्यों हूँ? तो ये तो आप लोग को पहले से भी पता होगा, शीर्षक पुस्तिका लिखी गई है, तो ये यहाँ पे भगत सिंह के द्वारा लिखा गया है। भगत सिंह किसी ईश्वर में विश्वास नहीं करते थे और यही वजह उन्होंने एक शीर्षक से पुस्तिका लिखी कि मैं अनिश्वरवादी क्यों हूँ।
बाईस नंबर में आइए, a nation in the making नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो बाईस का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी सुरेंद्र नाथ बनर्जी। ये वाला जो है बहुत बार पूछ दिया है, तो आप लोग याद रखिएगा, अगर याद नहीं हो तो a nation in the making नामक पुस्तक के लेखक सुरेंद्र नाथ बनर्जी हैं। नेक्स्ट आइए तेईस नंबर में गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। नेक्स्ट आइए चौबीस में भारत की खोज यानी डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये आप लोग सभी जानते होंगे ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू। लेकिन पूछता क्या है एग्जाम में कि भारत की खोज इन्होंने किस जेल में रचना इसकी की थी, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू जेल में रहते हुए ही भारत एक भारत की खोज नामक पुस्तक लिखा था। तो ये किस जेल में रहते हुए लिखा था पूछता है, तो याद रखिएगा अहमदनगर फोर्ट जेल में इन्होंने ये लिखित ये पुस्तक लिखा था। नेक्स्ट आइए पच्चीस नंबर में माई एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ, ये भी सबको पता हो गया होगा, इसका ऑप्शन डी हो जाएगा महात्मा गांधी। तो इस तरह से करके ये सारा कलेक्शन जो भी एग्जाम में पूछा गया था इससे, ठीक है, आ, वो मैंने यहाँ पे करवा दिया। और कई बार क्या होता है कि जो लेटेस्ट पुस्तक है वो भी पूछता है, वर्तमान की पुस्तकें जो चल रही होती हैं, जो वर्तमान में लिखी गई हैं, वो भी पुस्तकें पूछा जाता है। तो इस तरह से करके वो पुस्तक भी आपका है, हर बार जो करंट अफेयर्स के बुक में वो आपको मिल जाएगा। ये जो था ये पहले का जो पुस्तक है वो ये सब जो पूछते रहते हैं एग्जाम में, उसका मैंने यहाँ पे कलेक्शन जो था वो मैंने आपके सामने रखा है। और उम्मीद करते हैं कि ये सीरीज़ आपको बहुत पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो कृपया करके आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले समय में जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंच सके। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।